सो हेलो नमस्कार एवरीवन, मैं आपकी होस्ट आलिया एक बार फिर से आप सबका स्वागत करती हूँ हमारे आपके official YouTube channel Yamuna express पे Gurudev Real Estate में। हाजिर है एक नए वीडियो के साथ आपके सामने और एक बहुत बड़ी खबर और बहुत बड़ी अपडेट को लेकर हाजिर हुए हैं। आज बात करने वाले हैं उस टॉपिक पे जिस पे हमने शुरुआत करी थी डिस्कशन, जहाँ से हमारा शुरू हुआ था, जहाँ से हमने हमारे चैनल की शुरुआत करी थी, जिसे एक टॉपिक को लेकर या जिस एक प्रोजेक्ट को लेकर, जिसे हम कहते हैं जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट के नाम से जानते हैं, उस पर बारी बारी बहुत सारी अपडेट, बहुत सारी चीज़ें हमने आप तक हमारे आपके बीच में शेयर करी। क्योंकि आप जैसे कि देख रहे हैं जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट वो बहुत पहले से अनाउंस किया हुआ प्रोजेक्ट था, बहुत सारी चीज़ें आई, प्रोजेक्ट रुका, डिले हुआ, फिर काम शुरू हुआ, फिर लोगों ने कयास लगाए कि अभी इसमें टाइम लगेगा, ये बन भी सकता है, नहीं भी बन सकता है। बहुत सारे अटकलों के बीच हम आपको अपडेट देते रहे, बहुत सारे पॉजिटिव और नेगेटिव रिस्पॉन्स मिले, उसके साथ ही साथ हम लगे रहे और हम आप तक बहुत सारी अपडेट को लेकर पहुंचते रहे कि ये अपडेट हो रहा है, इस तरह से तैयारी की जा रही है, इस तरह से प्लानिंग की जा रही है। और आज आज के समय में वो जो सारी बातें थी वो सच होती हुई नज़र आ रही हैं, क्योंकि जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का अब ट्रायल शुरू कर दिया गया है। बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, जेवर इंटरनेशनल एयरपोर्ट का ट्रायल स्टार्ट हो गया है। पीछे कई महीनों से मैं आपको ये अपडेट दे रही हूँ कि ट्रायल स्टार्ट करना है और आप मान के चलिए कि फेब से ट्रायल स्टार्ट होगा, फिर अटकले लगे कि मार्च से ट्रायल स्टार्ट होगा, अब एंड एंड अप्रैल से इसका ट्रायल स्टार्ट हो गया है। उसी पे ये आज की वीडियो पूरी बेस्ड है, किस तरह से ट्रायल शुरू किया गया है और क्या-क्या चीज़ें हुई हैं, वो सारी अपडेट हम आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से देंगे। तो वीडियो को आप स्टार्ट करते हैं, आप एंड तक देखिएगा, आपको यहाँ से अपडेट देखने को मिलेगी। नोएडा एयरपोर्ट पर रडार इंस्टॉल करने का काम शुरू हो गया है। हवाई अड्डे पर लगे नेविगेशन और रडार का बीच क्राफ्ट उड़ान का उड़ान का किया निरीक्षण। सभी उपकरणों की जानकारी सही पाई गई। जारी रहेगी ये प्रक्रिया जो आपकी इस टाइम पर टेस्टिंग की चल रही है। बताते चले आपको, जेवर स्थित नोएडा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे पर बृहस्पतिवार को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के बीच क्राफ्ट किंग एयर बी 300 से नोएडा एयरपोर्ट पर लगे उपकरणों की जांच की गई। इसमें एडीवीआर कैलिब्रेशन फ्लाइट के माध्यम से नेविगेशन उपकरण सही काम करते हुए पाए गए। इससे नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट प्रबंधन और भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण ने अधिकारियों ने राहत की सांस ली। अब यह प्रक्रिया इस माह के अंत तक जारी रहेगी। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट एजेंसी ने सोशल मीडिया पर बताया कि बृहस्पतिवार को बीच क्राफ्ट किंग एयर बी 300 से एयरपोर्ट के ऊपर उड़ान भरकर वहां पर लगे नेविगेशन उपकरण और रडार आदि की सूचनाएं परखी गई। जांच में नेविगेशन और रडार के माध्यम से बीच क्राफ्ट किंग एयर बी 300 को सही सूचनाएं दी गई। यानी कि जब ये क्राफ्ट है, जब हवा में उड़ रहा था उस टाइम पे जो इसको नेविगेशन के थ्रू और रडार के थ्रू जो इसको सूचनाएं दी गई, जिस जो इसको बताया गया उसके हिसाब से इन्होंने पूरी वहाँ पे टेस्टिंग करी और वो बिल्कुल सही थी, भली भली भांति बिल्कुल सही निकले। तो उससे वहाँ पे मौजूद अधिकारियों ने भी राहत की सांस ली कि जो उपकरण लगाए जा रहे हैं वो बिल्कुल सही दिशा में लग रहे हैं।
साथ ही करीब 30 मिनट तक बीच क्राफ्ट को एयरपोर्ट के ऊपर उड़ाया गया और सभी उपकरणों की जानकारी सही पाई गई। यानी कि जो अभी तक जो उपकरण वहाँ पे इंस्टॉल किए गए हैं, जो भी सिस्टम लगाया गया है, वो बिल्कुल सही तरीके से काम कर रहे हैं और बिल्कुल सही अपडेट दे रहे हैं। और इस इस प्रक्रिया को कंटिन्यू रखा जाएगा, इस पूरे अप्रैल माह तक इसे कंटिन्यू किया जाएगा। 3900 मीटर का एक रनवे तैयार। इस प्रक्रिया को अप्रैल के अंत तक जारी रखा जाएगा, जिससे उपकरणों की पूरी तरह जांच हो सकेगी। इस पूरी प्रक्रिया को भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण की ओर से संचालित किया जा रहा है। एशिया का सबसे बड़ा jewarairport बनाया जा रहा है। इसमें 3900 मीटर का एक रनवे लगभग तैयार हो चुका है और सितंबर में यहाँ से उड़ान भरी जानी है। पिछले दिनों नेविगेशन से संबंधित उपकरण लगाए गए थे, वो ही बृहस्पतिवार को रडार स्थापित करने का काम भी किया गया है। तो इस तरह से पूरी तैयारी बहुत ज़ोर शोर से चल रही है। आप न्यूज़ के माध्यम से जो हम तक अपडेट पहुंची, हम आपके लिए लेकर हाजिर हुए हैं। आगे आपको बताते चलें, 30 अप्रैल तक एयरपोर्ट पर लग जाएगा रडार। नोएडा इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर रडार इंस्टॉल करने का काम शुरू हो गया है। यह रडार 27 मार्च को रूस से भारत पहुंचा था। बताया जा रहा है कि 30 अप्रैल तक इसे लगा दिया जाएगा। एयरपोर्ट के निर्माण का काम इन दिनों तेजी से चल रहा है। इसी साल अक्टूबर से यहाँ से कॉमर्शियल उड़ान शुरू हो जाएगी। नियाल के नोडल अधिकारी शैलेंद्र भाटिया जी ने बताया कि एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने इस रडार को लगाने का काम कई दिन पहले ही शुरू कर दिया है। तो ये सारी अपडेट निकल कर आ रही है। अब तो ये काफ़ी खुशी की बात है, जिन लोगों ने ये सारी चीज़ों को सोच के प्रेडिक्ट करके इन्वेस्टमेंट किया था उस टाइम पे, जब लोग 2019 के बाद से परचेजिंग करना शुरू किए थे, कुछ भी नहीं था मौके पे, कोई उस तरह की खास डेवलपमेंट नहीं थी, फिर भी लोगों ने एक हिम्मत करी थी, एक तरह से कह सकते हैं कि उन्होंने हिम्मत करी, पेशेंस रखा और सालों साल वेट किया। बहुत सारी बीच में निगेटिव वाइब्स आई, बहुत सारी पॉजिटिव भी आई, लोगों को पॉजिटिव भी किया गया, बट निगेटिविटी ऐसी थी कि मतलब आगे कुछ भी हो सकता है, उस पर भी लोगों ने धैर्य रखा, हिम्मत से लगे रहे और वेट किया। जो भी इन्वेस्टमेंट के उसे लगा के छोड़ दिया, या इस ड्यूरेशन में बहुत सारे लोगों ने भी परचेज भी किया इस 2019 से लेके आज तक के टाइम में। तो उन लोगों के लिए ये सबसे बड़ी खुशी की खबर है कि उन्होंने जिस उम्मीद के बारे में सोच के यहाँ पे परचेजिंग के लिए, मतलब उन्होंने परचेजिंग करी, वेट किया या कोई इन्वेस्टमेंट करी, आज वो चीज़ साकार होती हुई नज़र आ रही, सामने देखने को मिल रही है। और यही चीज़ हमने आपसे हमेशा से कही और आज फिर से ये एक बात को मैं रिपीट करूँगी ये बहुत अच्छा टाइम है, अभी भी कुछ बहुत देर नहीं हुई है, आप अभी भी कोई अच्छी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, कोई अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं, क्योंकि जब ये चीज़ें मौके पर आ जाएंगी, आपको चीज़ें दिखना शुरू हो जाएंगी, तो आप भी ये चीज़ समझ सकते हो कि जिन लोगों ने यहाँ पे वेट किया है, चीज़ों को लगा के होल्ड किया है, वो आपको इतनी ईजिली से और इतनी आसानी से, इतनी मतलब आज की रेट में चीज़ें नहीं देने वाले हैं। तो बेस्ट टाइम चल रहा, आज आपको जो भी इन्वेस्टमेंट करना है आप कर लीजिए। आने वाले सितंबर, एक तरह से कह सकते हैं सितंबर नवंबर का जो टाइम रहेगा वो एक तरह से कह सकते हैं बहुत अच्छे रेट का, बहुत अच्छी पिक का टाइम रहेगा। वहाँ पे आपको रेट में बहुत डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। तो ये बेस्ट टाइम है, अभी इन्वेस्टमेंट करिए। कोई भी इन्वेस्टमेंट के लिए क्वेरी, कोई क्वेश्चन आता है तो स्क्रीन पे दिए गए डिटेल्स को फॉलो करिए, हमसे कॉन्टैक्ट करिए। मिलेंगे नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Thank you so much.